तूफानी तेजी आई। Sensex, Nifty, mid cap, small cap, कोई भी इंडेक्स हो, रिकॉर्ड ऊंचाई के भी ऊपर चला गया। सेंसेक्स ढाई हजार पॉइंट से ज्यादा चढ़ा है, निफ्टी 733 अंक चढ़ा है, बैंक निफ्टी 2000 अंक चढ़ा है और मिड कैप 1648 अंक। याद कीजिए ये फिगर्स आपने लास्ट कब देखे थे। आज सबसे ज्यादा तेजी पीएससी, पीएसयू, रियल्टी, इंफ्रा इस तरह के इंडेक्स में रही। तो ये तो एक बानगी है, लेकिन डिटेल में समझते हैं कि बाजार में आज ऐसा तूफान था तो इसके पीछे क्या-क्या रहा। आ, सुमित हमारे साथ है। तो सुमित, जैसा मैंने कहा, दर्शकों से भी पूछा, मुझे भी याद नहीं कि इस तरह का नंबर कि ढाई हजार सेंसेक्स, 700 पॉइंट निफ्टी लास्ट एग्जैक्टली कब देखा था। तो I know कि exit poll की यहाँ पर बहुत बड़ी एक रोल है, लेकिन फिर भी इतनी तेजी के पीछे क्या और अहम कारण आपको लग रहे हैं?
देखिए, ये परसेंटेज में देखेंगे तो तीन साढ़े तीन परसेंट है। वैसे आंकड़ों के बेस बड़ा है तो इसलिए बहुत बड़ा नंबर दिख रहा है, लेकिन एक्चुअल में बड़े नंबर आप ऐसे समझिए कि आज नंबर का दिन था। सत्रह लाख करोड़ अकेले बीएसई की मार्केट कैप आज ही आज में बढ़ते हुए दिखाई पड़ी है। इस तरह की एग्जॉर्बिटेंट तेजी। देश की सबसे बड़ी कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज आज नए रिकॉर्ड स्तरों पर पहुंचा, उसका कंट्रीब्यूशन था। तो करीब करीब 20 लाख करोड़ के ऊपर रिलायंस इंडस्ट्रीज की मार्केट कैप पहुंच गई, साढ़े बीस लाख करोड़। अदानी समूह आज जोरदार तेजी में था, उन्नीस साढ़े उन्नीस लाख करोड़ की मार्केट कैप वहां पहुंची और ये प्री हिंडनबर्ग मामले के आसपास वो पहुंचते हुए दिखाई पड़े। एसबीआई आठ लाख करोड़ की मार्केट कैप इसने पार करी और देश का सबसे बड़ा पीएसयू बैंक तो था ही, लेकिन अब देश की चौथी सबसे बड़ी कंपनी के तौर पर शुमार भी होते हुए दिखाई पड़ रहा था। तो एक शानदार तेजी एसबीआई में नए रिकॉर्ड स्तरों पर। पावर ग्रिड जैसी कंपनियां जो कि तीन लाख करोड़ और पावर ग्रिड समेत पूरा पावर, पूरा ऑयल एंड गैस, पूरा मेटल, जहां जहां पर आपको पीएसयू दिखाई पड़ेगा उन सब में शानदार तेजी थी। तो पीएसयू में जबरदस्त तेजी, डिफेंस कंपनियों में तेजी, पीएसयू मेटल में, पीएसयू पावर फाइनेंस कंपनी जैसी कंपनियों में इस तरह की एग्जॉर्बिटेंट तेजी थी। और otherwise mid cap record, small cap record, Nifty bank record, इसके अलावा लार्ज कैप के दोनों सेंसेक्स और निफ्टी दोनों में एक रिकॉर्ड। तो इस तरह के एक बढ़िया दिन, जबकि आपको चौतरफा खरीदारी दिखाई पड़ेगी और मार्केट में हर तरफ डीप ग्रीन आपको निशान आज के सत्र में दिखाई पड़ेगा।
डीप ग्रीन हर तरफ मार्केट में, हाँ ये कहा जा सकता है। तो आ, सुमित, तो तेजी तेजी है, लेकिन इस तूफानी तेजी में आ, सबसे ज्यादा जो उड़ते हुए नजर आए वो कौन थे?
तो आज थोड़े लूजर्स की संख्या कम होगी, थोड़े छोटे नंबर होंगे, लेकिन गेनर के आपको बहुत बड़े बड़े नंबर दिखाई पड़ेंगे। कम ही देखने को मिलता है कि निफ्टी के टॉप गेनर में दस दस परसेंट ये गेनर हो। अदानी पोर्ट दस परसेंट ऊपर, एसबीआई नौ परसेंट ऊपर, एनटीपीसी नौ परसेंट ऊपर, पावर ग्रिड नौ परसेंट ऊपर। मिड के एनएफटी के कुछ गिरने वाले शेयरों में नंबर्स का इंपैक्ट, आइशर मोटर में डेढ़ परसेंट नीचे, एल एन टी इंफोटेक माइंडट्री डेढ़ परसेंट नीचे, एचसीएल एक परसेंट नीचे और एशियन पेंट आधा परसेंट के आसपास की बिकवाली यहाँ थी।
मिड कैप में सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया 12 परसेंट ऊपर, आईआरबी इंफ्रा 10 परसेंट ऊपर, एनसीसी 10 परसेंट ऊपर, यूको बैंक दस नौ परसेंट के आसपास की तेजी यहां थी। मिड कैप के गिरने वाले शेयरों में गॉडफ्रे फिलिप्स साढ़े तीन परसेंट नीचे, डोम्स तीन परसेंट नीचे, बीकाजी तीन परसेंट नीचे, राजेश एक्सपोर्ट तीन परसेंट के आसपास की बिकवाली। लेकिन आज बढ़िया दिन था पीएसयू का। तो पहले PSU banks, bank of Baroda बारह परसेंट, सेंट्रल बैंक बारह परसेंट, केनरा बैंक नौ परसेंट, एसबीआई नौ परसेंट और साथ ही साथ ऑयल एंड गैस में भी तमाम पीएसयू, गेल तेरह परसेंट, एचपीसीएल साढ़े आठ परसेंट, आईओसी आठ परसेंट, ओएनजीसी आठ परसेंट के आसपास की तेजी। तो हर तरफ आज पीएसयू का दबदबा और साथ साथ चौतरफा खरीदारी बाजार में देखने को मिली।
बहुत शुक्रिया सुमित इस डिटेल मार्केट अपडेट के लिए। तो एक बड़ा दिन बाजार के लिए जहां पर जबरदस्त तेजी और इस तेजी में जबरदस्त तेजी दिखाते हुए कई सेक्टर्स और शेयर्स। बहुत शुक्रिया सुमित। राइट, तो अब बात करते हैं CNBC Awaaz के मैनेजिंग एडिटर अनुज सिंघल से कि वो इस तेजी को किस तरीके से देख रहे हैं। अनुज, आज तो बाजार में एक शानदार तेजी रही, ऐसे में अब निवेशकों को क्या करना चाहिए और आप कहां निवेश के मौके देख रहे हैं?
देखिए, एक चीज़ बहुत क्लियर है, आज की जो मार्केट है वो आपको एक चीज़ बता रही है कि मार्केट में एक बॉटम बन चुका है। देखिए, हम ये एज्यूम कर रहे हैं कि कल जो फाइनल नंबर्स हैं वो वही नंबर्स आएंगे जो exit poll के नंबर्स हैं, बीस तीस इधर उधर चलेगा, ठीक है ना। तो अगर आप एक इन्वेस्टर हैं तो आपके लिए एक पाँच साल का रोड मैप खुला है और आज जिस तरीके से स्टॉक्स चल रहे थे वो यही आपको बता रहा है कि भारत की ग्रोथ स्टोरी में बने रहें और इन्वेस्ट करते रहें। हर छोटी बड़ी गिरावट में पचास परसेंट आपका इस समय इक्विटीज़ में होना चाहिए और अगले पाँच साल में निफ्टी पचास हज़ार भी हो जाए तो मुझे हैरानी नहीं होगी। तो इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप इक्कीस हज़ार पर लें या तेईस हज़ार पर लें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और भारत की डोमेस्टिक ग्रोथ पर इन्वेस्ट करें, घरेलू इकॉनमी से रिलेटेड स्टॉक्स में सेवेंटी फाइव परसेंट रखें, पच्चीस परसेंट IT, pharma, metals इनमें लें। आज की रैली देखिए आप, आज की रैली देखिए आप, ये आज वही स्टॉक्स चले ना, पी एस यूज चले, कैपिटल गुड्स चले, सी पी एस सी इंडेक्स चला, पी एस यू बैंक इंडेक्स में ज़बरदस्त तेज़ी आई, रियल्टी इंडेक्स चला, ऑयल एंड गैस इंडेक्स चला। बेसिकली सारे के सारे डोमेस्टिक इकॉनमी वाले स्टॉक्स जो थे वही चले हैं और वही यहाँ से भी चलेंगे। मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, ये हम अजम्पशन लेके चल रहे हैं कि कल जो फाइनल नंबर्स आएंगे वो exit poll के हिसाब से ही आएंगे। हाँ, अगर उससे ज़्यादा आ गए, अगर पचास साठ पॉइंट ज़्यादा आ गए तो कल ही चौबीस हज़ार भी पॉसिबल है एक बार के लिए स्क्रीन पर। उससे कम आ गए तो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी, लेकिन मोर और लेस अगर सरकार उस हिसाब से आ रही है तो मार्केट के लिए एक पाँच साल का एक रोड, जो रोड मैप है वो क्लियर हुआ है।
जी धन्यवाद अनुज। तो अनुज बता रहे हैं कि अब अगर सब कुछ exit poll जैसा ही रहता है तो पांच साल का रोड मैप मार्केट के लिहाज से आपके लिए क्लियर है। अन्य लोगों का क्या कहना है, बाजार के जानकार क्या कह रहे हैं? अन्य प्राइम सिक्योरिटीज के मैनेजिंग डायरेक्टर एन जयकुमार का कहना है कि अभी निवेशित रहना ही सही स्ट्रेटेजी होगी क्योंकि मार्केट में उम्मीद से ज्यादा बड़ा बुल रन आ सकता है। उनका कहना है कि स्मॉल प्राइवेट बैंक, सरकारी और निजी डिफेंस कंपनियों के साथ साथ फार्मा कमाई की बड़ी थीम के तौर पर उभर सकते हैं।
I would say small private sector banks is a is a big theme because a lot of NBFCs could start consolidating into this. आज हम देख रहे हैं कि द बिगेस्ट प्रोलिफरेशन जो मतलब जो फैला है वो NBFCs का है, मतलब over I think over 100 NBFCs are listed, maybe even more. The other thing I theme I would actually say is defence का थीम तो हमने PSUs के आई से देख ही लिया है, लेकिन a lot of small private sector companies are feeding into these uh, because, because everything is not manufactured by the PSUs. They outsource a lot. So small private sector individual companies on the manufacturing theme, but related to defense, could be a big play again. And the third play could be this manufacturing in India ka jo hai, uh, I think there is going to be a lot more on the PLI, and I think a lot more on the PLI in pharma can happen because I think now, uh, you know, medical independence as a concept, uh, I think is something that, uh, you know, a lot more, uh, should I say, uh, incentives for manufacturing in India and a lot more partnerships of overseas MNCs in India could happen.
इधर पूरे बाजार की नजर कल आने वाले लोकसभा चुनाव के नतीजों पर है, लेकिन क्या आपको पता है कि शेयर बाजार के कई प्रमोटर्स ऐसे भी हैं जिनका किसी ना किसी पार्टी से डायरेक्ट कनेक्शन है? कौन है वो प्रमोटर और किन कंपनियों के साथ उनका है कनेक्शन, ये बताने के लिए अब हमारे साथ है हमारे सहयोगी यतिन मोता। तो यतिन, बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट होगा ये, प्लीज बताएँ।
देखिए, बहुत सारे पॉलिटिशियंस आपको दिखेंगे जो या तो एमएलए हैं या तो एमपीज हैं राज्यसभा के, लोकसभा के, और लिस्टेड कंपनीज के प्रमोटर्स हैं, उनसे जुड़े हुए हैं। जान लेते हैं कौन से कौन से जो प्रमोटर्स हैं और कौन सी कौन सी हस्तियां हैं जिनके नाम यू नो बहुत सारी लिस्टेड कंपनीज हैं। सबसे पहले अमर राजा बैटरीज के प्रमोटर जयदेव गला, और ये टीडीपी यानी तेलुगु देशम पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं। लास्ट ईयर वो एमपी भी थे, इस टाइम उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा, लेकिन हाँ चंद्रबाबू के करीबी माने जाते हैं जयदेव। ये एक स्टॉक जो है काफ़ी अच्छी वेल्थ क्रिएट करके दिखा रहा है, लास्ट तीन महीने में पचास परसेंट ऊपर है। नवीन जिंदल आपको पता ही है, इन्होंने कांग्रेस से बीजेपी में स्विच किया, कुरुक्षेत्र से ये इस बार चुनाव भी लड़े, और जीएसपीएल ये स्टॉक आज बहुत ही ज़बरदस्त वॉल्यूम के साथ मूव कर रहा है, कहीं ना कहीं मार्केट एक विक्ट्री जो है वो फैक्टर इन कर रहा है। मैक्रोटेक डेवलपर्स यानी लोधा डेवलपर्स, मंगल प्रभात लोधा बीजेपी के साथ जुड़े हुए हैं, महाराष्ट्र में वो एमएलए हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें दूसरी कंपनी की तो कलानिधि मारन, सन टीवी हमको पता ही है, डीएमके के साथ ये जुड़े हुए हैं। इसके बाद राजीव चंद्रशेखर, देखिए इनकी प्राइवेट इक्विटी जो कंपनी है वो एक्सिस केड कंपनी की प्रमोटर है, और एक्सिस केड्स को पिछले दिनों काफ़ी सारे ऑर्डर्स भी डिफेंस सेक्टर से मिले हैं, तो ये भी स्टॉक फोकस में आप रखिए आपके रडार पे, ये चुनाव भी लड़ रहे हैं इस बार।
नारा लोकेश ये भी हेरिटेज फूड्स के साथ जुड़े हुए हैं, टीडीपी की ये सांसद रह चुके हैं। तो नारा लोकेश यहाँ भी आपको थोड़ा बहुत मोमेंटम बनता हुआ दिखाई पड़ सकता है चुनाव के बाद, क्योंकि ये बीजेपी की एलाई है। पराग शाह ये घाटकोपर से बीजेपी के एमएलए हैं। लिस्टेड कंपनी मैन इंफ्रास्ट्रक्चर जो एक रियल एस्टेट का कारोबार करती है मुंबई में, उनके साथ जुड़े हुए हैं। पल्लवी डेम्पो ये गोवा कार्बन के साथ जुड़ी जुड़ी हुई हैं और बीजेपी में ये मेंबर हैं। इसके अलावा अगर दूसरे भी नाम जल्दी से हम लोग फ्लिप करें तो आपको दिखाई पड़ेंगे। इस बार की सुपरस्टार जो हैदराबाद से लड़ रही हैं अकबर असदुद्दीन ओवैसी के सामने बीजेपी की जो एमपी की टिकट इनको मिली है वो माधवी लता हैं। विरिंची के साथ ही जुड़ी हुई हैं, इनकी प्रमोटर हैं और ये एक हॉस्पिटल चेन है हैदराबाद में जिसके बारे में आपको जानना चाहिए। जेनेसिस इनको बहुत सारी थ्री मैपिंग के ऑर्डर्स मिले हुए हैं और शाजिया इल्मी के हस्बैंड ये कंपनी चलाते हैं। शाजिया बीजेपी के साथ जुड़ी हुई हैं। तो ये सारे वो तमाम स्टॉक्स हैं जिनको रिडार पर रखना है। और इसके अलावा कैफ़े कॉफ़ी डे के हेगड़े मालविका हेगड़े भी बीजेपी के साथ जुड़ी हुई हैं। आप अगर देखिए प्रसाद लाड, ये क्रिस्टल इंटीग्रेटेड जो एयरपोर्ट्स पे आप सिक्योरिटी देखते हैं क्रिस्टल की, बीजेपी के एमएलसी हैं, लेजिस्लेटिव काउंसिल के मेंबर हैं, एनसीपी से इन्होंने बीजेपी में रिसेंटली स्विच किया। तो ये सारे के सारे राजनीतिक लोग हैं जिनका एफिलिएशन कोई लिस्टेड कंपनी के साथ है।
जी, बहुत शुक्रिया यतिन इस इस बढ़िया रिसर्च के लिए, और आपने हमें बताया कि वो कौन से रसूखदार लोग हैं खासतौर पे जो बिजनेस वर्ल्ड के, जिनका कोई डायरेक्ट कनेक्शन है पॉलिटिकल पार्टी से। राइट, exit poll में बड़े बहुमत के साथ एक बार फिर मोदी सरकार बनती दिख रही है। आज चुनाव अड्डा में इसी पर हम करने जा रहे हैं एक बड़ी चर्चा शाम सात बजकर सत्तावन मिनट पर, तो जरूर जुड़िएगा हमारे साथ। आज का चुनाव अड्डा जो कि है exit poll पर मोदी के बयान, नतीजों का इंतजार, जरूर जुड़िए हमारे साथ। pm modi ने कन्याकुमारी में साधना के बाद अपने लेख के जरिए अगले पांच साल के लिए सरकार का एक विजन रखा है। pm modi का क्या है विजन बताने के लिए हमारे साथ है हमारे economic policy editor Laxman Roy. Laxman, PM modi ने बाकायदा एक ब्लॉग लिखा है विजन डॉक्यूमेंट के तौर पर, क्या कह रहे हैं वो उसमें?
प्रधानमंत्री का ये ब्लॉग ये दर्शाता है कि अगले पाँच साल तक सरकार के कदमों की रूपरेखा क्या रहने वाली है, उसकी दिशा क्या रहने वाली है। उन्होंने इस ब्लॉग में सरकार की उपलब्धियों को भी बताया है, गरीबी हटाने की तरफ सरकार के कदमों को गिनाया है, डिजिटल इंडिया की तरफ सरकार के कदमों को गिनाया है और वैश्विक प्लेटफॉर्म पर भारत के बढ़ते दबदबे का भी जिक्र किया है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात कि सरकार क्या करेगी, इस बात की अटकलों पर इन्होंने विराम लगाया है और साफ तौर से कहा है कि आने वाले दिनों में सरकार का फोकस रिफॉर्म पर रहने वाला है। और रिफॉर्म को लेकर उन्होंने एक नई बात कही है, वो ये कि रिफॉर्म को लेकर पारंपरिक सोच को भी बदलना होगा। यानी पहले जिस तरीके से रिफॉर्म किए जाते रहे थे उस तरीके से रिफॉर्म नहीं होगा, उस सोच से हटकर रिफॉर्म होगा। और इन्होंने एक और बात कही है कि रिफॉर्म, परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म का विजन सामने रखा है, जो कई बार प्रधानमंत्री पहले भी जिक्र, जिक्र कर चुके हैं। तो रिफॉर्म तो होगा, लेकिन रिफॉर्म एक नए ढांचे में, नए स्वरूप में होगा, इसका जिक्र इन्होंने अपने ब्लॉग में किया है। और इसमें एक और बातें कही है, महत्वपूर्ण बात, वो है कि स्पीड पर खास फोकस होगा, यानी जो भी रिफॉर्म हो उसका फायदा लोगों तक जल्दी से जल्दी पहुंचे, ये सुनिश्चित किया जाएगा। स्केल पर होगा, यानी बड़े पैमाने पर होगा, उसका दायरा काफ़ी ज़्यादा बढ़ा रहेगा और एक स्टैंडर्ड का होगा ये रिफॉर्म, ये इन्होंने अपने ब्लॉग में लिखा है। और इन चारों क्षेत्र में तेजी से काम करना होगा, ये प्रधानमंत्री ने जोर दिया है। और एक और सेक्टर का इन्होंने जिक्र किया है पूरे ब्लॉग में, वो है आपको मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को लेकर के। जी हाँ, ये वही सेक्टर है जहाँ पे सबसे ज़्यादा रोजगार देने की क्षमता होती है। ये रोजगार वही मुद्दा है जो चुनाव के दौरान कई बार विपक्षी सरकार को घेरने की कोशिश भी कर रही थी। तो उन्होंने कहा कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर तो जोर देना ही होगा, साथ ही साथ क्वालिटी पर फोकस करना होगा, यानी बेहतर क्वालिटी के प्रोडक्ट निकले मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से, ये सुनिश्चित करना होगा। ऐसा करने से अक्सर होता क्या है कि एक्सपोर्ट मार्केट काफ़ी मिल जाता है, इंपोर्ट पर निर्भरता कम हो जाती है। तो इस तरफ एक इशारा है। जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट के मंत्र को आत्मसात करना होगा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, मतलब ऐसे सामान बनाए जिसमें कम से कम खामी हो, पर्यावरण को कम से कम नुकसान हो, ये यहाँ पे इन्होंने कहा है। और इक्कीसवीं सदी में पच्चीस वर्षों में विकसित भारत की नींव रखनी है, इसका संकल्प भी इन्होंने प्रधानमंत्री ने अपने ब्लॉग में दोहराया है। तो मुझे लगता है कि नई सरकार के शपथ ग्रहण से लेकर के सौ दिन के एजेंडे से लेकर के पाँच, पाँच साल के विजन तक का एक मजबूत आधार प्रधानमंत्री ने अपने इस ब्लॉग में रख दिया है।
जी शुक्रिया। तो ये प्रधानमंत्री का एक विजन डॉक्यूमेंट जैसा लक्ष्मण बता रहे थे, और कन्याकुमारी में ध्यान के बाद ये उन्होंने लिखा और अगले पांच साल का रोड मैप देने की यहां पर उनकी कोशिश। इधर लोकसभा चुनाव के नतीजों से पहले आज एनडीए नेताओं की मीटिंग चल रही है। आज दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के घर एक मेगा मीटिंग हो रही है। इस मीटिंग में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत बीजेपी के कई बड़े नेता मौजूद रहे। इस बैठक में pm modi के शपथ ग्रहण समारोह और नतीजे आने के बाद होने वाले सेलिब्रेशन को लेकर भी चर्चा हुई। वहीं बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की। दोनों नेताओं की मुलाकात पीएम आवास सात लोक कल्याण मार्ग पर हुई। दोनों नेताओं ने करीब आधे घंटे तक बातचीत की। अब नीतीश कुमार अमित शाह से भी मुलाकात करेंगे। लोकसभा चुनाव के नतीजों से पहले नीतीश कुमार का दिल्ली दौरा राजनीतिक लिहाज से काफी अहम है। माना जा रहा है कि बिहार में बदलते राजनीतिक हालातों को लेकर दोनों नेताओं के बीच चर्चा हुई। चुनावी नतीजों से पहले exit poll पर कांग्रेस की पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी का भी बयान सामने आया है। सोनिया गांधी ने कहा है कि अभी नतीजों का इंतजार करना चाहिए।
Ma'am, what are your expectations For tomorrow, ma'am, any comments? And I we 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 just we and I we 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 just we and I we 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 just we.
लेकिन कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह ने evm पर सवाल खड़े कर दिए हैं और कहा है कि अगर बीजेपी 300 पार जाती है तो इसके पीछे जनता का वोट नहीं बल्कि evm का वोट होगा।
जनता का वोट अगर पड़ा है तो इनको बहुमत नहीं मिल रहा है और जो कांग्रेस पार्टी ने दो सौ पंचानवे का फिगर दिया है वो सही है। और उसके बाद यदि 300 पार तो वो जनता का वोट नहीं है, वो evm मशीन का वोट है।
लोकसभा चुनाव के नतीजों से एक दिन पहले इलेक्शन कमीशन ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने लोकसभा चुनाव को ऐतिहासिक बताया। सक्रिय भागीदारी के लिए महिला वोटर्स के लिए उन्होंने तारीफ की। सोशल मीडिया ट्रोलिंग को लेकर राजीव कुमार ने कहा कि हमें लापता जेंटलमैन कहा गया, लेकिन इसी दौरान देश में वोटिंग का वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। ये हमारे लोकतंत्र की ताकत है।
We have created a world record of 642 million proud Indian voters. On social media now you will see various memes with the taglines that perhaps Lapata gentlemen are back. So we were never out, we were always here. We choose, we chose to interact with you through our press uh, notes. This was first time that we have issued close to 100 press notes, which are, which has never been done ever.
इधर दिल्ली में काउंटिंग के लिए चुनाव आयोग ने तैयारियां पूरी कर ली है। सातों काउंटिंग सेंटर्स पर कल सुबह आठ बजे से वोटों की गिनती शुरू होगी। संवाददाता असीम मनचंदा बता रहे हैं पूरा डिटेल।
दिल्ली में लोकसभा चुनावों के लिए वोटिंग 25 मई को हुई थी। दिल्ली के सात लोकसभा सीटों के ऊपर इस बार हमें अट्ठावन परसेंट से ज़्यादा का मतदान देखने को मिला। कल सुबह से ही इसकी काउंटिंग शुरू हो जाएगी। दिल्ली में सात सीटों को देखते हुए सात काउंटिंग स्टेशन बनाए गए हैं। मैं इस वक्त नई दिल्ली के काउंटिंग स्टेशन के बाहर खड़ा हुआ हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं और भीषण गर्मी को देखते हुए और भी काफ़ी सारे इंतजाम आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर शेड्स, शमियाने की प्रबंधन किया गया है, कूलर्स का प्रबंधन यहाँ पर किया गया है। तो कल सुबह से यहाँ पर आठ बजे से यहाँ पर काउंटिंग करने की शुरुआत हो जाएगी। ये दिल्ली की सबसे छोटी कॉन्स्टिट्यूएंसी है और सबसे पहले रिजल्ट हमको यहाँ पर देखने को मिलेगा। आम आदमी पार्टी की तरफ से यहाँ पर सोमनाथ भारती, जबकि बीजेपी की तरफ से यहाँ पर बांसुरी स्वराज कैंडिडेट है। इस पिछली बार की अगर मैं बात करूँ तो बीजेपी के खाते में सातों सीटें दिल्ली की गई थी। इस बार exit poll कह रहे हैं कि एक सीट शायद हो सकता है कि आम आदमी पार्टी या कांग्रेस के खाते के अंदर जाए। तो कल और अगर बीजेपी के और एनडीए की अगर मैं पूरी बात करूं तो एनडीए के खाते में 315 से लेकर के 350 सीटें आने का exit poll दावा कर रहे हैं। तो कल दो बजे तक के आसपास ये स्थिति साफ हो जाएगी कि किसको कितनी सीट जो है मिली है और कौन सरकार बना रहा है। असीम मनचंदा, CNBC Awaaz, दिल्ली।
वहीं दिल्ली में भाजपा के ऑफिस में तो जोश जबरदस्त तरीके से हाई है। पंडाल, एसी, कूलर सब लग गए हैं। कार्यकर्ताओं को पूरी तरह से भगवा रंग में रंग दिया गया है। डिटेल दे रहे हैं रोहन सिंह।
नतीजों से पहले भारतीय जनता पार्टी तैयार है जश्न की तैयारी के लिए, क्योंकि जो तमाम exit poll हैं उनके मुताबिक भाजपा प्रचंड बहुमत की तरफ बढ़ रही है और इसी का असर आप देखने को मिल रहे हैं। तैयारी अभी से पूरी हो चुकी है। भाजपा कार्यालय पर आप देख सकते हैं एक भव्य पंडाल बनाया गया है। यहाँ पे मीडिया के लिए, कार्यकर्ताओं के लिए तमाम तरह की व्यवस्था की जाएगी। अंदर जो है जब रिजल्ट आ रहे होंगे उसके लिए बड़े स्क्रीन लगाए जा रहे हैं जहाँ पे लोग जो है नतीजों को देख सकेंगे। इसके अलावा मीडिया के लिए अलग अलग केबिन यहाँ पे तैयार किए गए हैं। और कल चूंकि गर्मी बहुत ज़्यादा होने वाली है तो गर्मी से लोगों को बचाने के लिए, कार्यकर्ताओं को बचाने के लिए एसी यहाँ पर ऑर्डर किए गए हैं कई सारे जो यहाँ पे कल लगाए जाएंगे। पंडाल तो है ही, पानी की पूरी व्यवस्था यहाँ पे की जा रही है। इसके अलावा जश्न के लिए फूल मालाओं का बहुत ज़्यादा ऑर्डर किया गया है जो कल सुबह तक यहाँ पे आएंगे। लड्डुओं की व्यवस्था पूरी यहाँ पे की जाएगी। तमाम exit poll बता रहे हैं भाजपा जो है जीत की तरफ, बहुत ही कंफर्टेबल जीत की तरफ यहाँ पे जो है उनको प्रेरित किया गया है और इसी के लिए जो कार्यकर्ता हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा उत्साह है। और जैसा हर बार होता है, जीत के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भाजपा कार्यालय आते हैं शाम के लगभग। इस बार जो सूत्र में बता रहे हैं कि रोड शो का भी प्रोग्राम है, हालांकि ये कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन रोड शो भी कर सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उसके लिए तमाम जो व्यवस्था है वो की जा रही है। प्रधानमंत्री के स्वागत के लिए तैयारियां की जा रही है। फूल मालाएं जो है वो यहाँ से पूरे कार्यालय को सजाया जाएगा, इसकी व्यवस्था की जा रही है। भारी मात्रा में जो लड्डू है, मिठाइयां हैं, उनके ऑर्डर किए गए हैं। कुल मिला के कल सुबह से ही यहाँ जश्न का माहौल हो जाएगा और जैसे जैसे रिजल्ट आते रहेंगे वैसे वैसे यहाँ पे कार्यकर्ताओं का जो आना है, नेताओं का जो आना है वो जो है तेज हो जाएगा। इस बात की पूरी तैयारियां की जा चुकी है। कुल मिला के बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी अपनी जीत को लेकर आश्वस्त है और इसी का असर आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर तैयारियां पूरी हो चुकी हैं, पंडाल सजने शुरू हो गए हैं और कल यहाँ पे जश्न की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। कैमरामैन बलवीर के साथ रोहन सिंह, दिल्ली।
चलिए तो यहां पर ले लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, लेकिन ब्रेक के उस पार आपको बताएंगे कि दूध फिर से महंगा हो गया है। आप देख रहे हैं awaaz samachar और कुछ और खबरें। दूध के दाम फिर से बढ़ गए हैं। अमूल और मदर डेयरी ने प्रति लीटर दो रुपए की बढ़ोतरी की है। पूरे देश में दाम आज से ही नए दाम जो है लागू हो गए हैं। ताजा बढ़त के साथ अमूल गोल्ड अब अड़सठ रुपए प्रति लीटर, अमूल भैंस का दूध तिहत्तर रुपए प्रति लीटर हो गया है। वहीं मदर डेयरी का फुल क्रीम दूध अड़सठ रुपए प्रति लीटर, मदर डेयरी टोन दूध छप्पन रुपए प्रति लीटर हो गया है। गुजरात कोऑपरेटिव मिल्क का मार्केटिंग फेडरेशन ने कीमतों में बढ़ोतरी की वजह प्रोडक्शन और ऑपरेशनल कॉस्ट में बढ़त को बताया है। पिछले तीन साल में दूध की कीमतों में लगभग दस प्रतिशत की वृद्धि हो चुकी है।
जो प्रॉब्लम देश का बर्निंग प्रॉब्लम है उसको देखना चाहिए ना। दूध तो क्या एक रुपया दो रुपया आगे पीछे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लोग पान खा के पचास रुपए का पान खा के वैसे थूक देते हैं। हजारों रुपया होटल जाए अंदर जाके खर्चा करके आ जाते हैं, वहाँ कोई पूछता नहीं, ऊपर से पचास रुपया टिप भी दे के आते हैं। तो क्या मतलब है, दो रुपये बढ़ गया तो क्या हो गया, कुछ नहीं है, बराबर है। उनको नहीं पोसाता होगा तभी बढ़ाया होगा ना, जानबूझ के तो कोई थोड़ी बढ़ाता है पैसा। तो।
महँगाई तो सभी जगह बढ़ रही है, लेकिन अभी ये तो गवर्नमेंट का या अमूल का डेयरी का कुछ क्या सीक्रेट था मालूम नहीं, लेकिन जैसे इलेक्शन पूरा हो जाता है और दाम बढ़ा देते हैं। अभी मैंने आज सुना है कि वो दूसरे किसी में भी वो दाम बढ़ाते हैं, पेट्रोल में है या किसी में है, टैक्स वो रोड टैक्स में भी। तो अभी तो क्या गवर्नमेंट का क्या प्लान है या अभी मालूम नहीं पता, लेकिन वो महँगाई तो बढ़ती जा रही है। एक्चुअली वो अभी छोटे आदमी के लिए तो बहुत तकलीफ की वाली बात है।
अब जो बढ़ना है तो बढ़ेगा ही, सही तो क्या बोलेंगे इसको। अब हर एक चीज़ में रेट बढ़ रहे हैं, बोलता सब after election it is all going up. हाँ, इलेक्शन के बाद सब बढ़ा रहे हैं बोले। अभी एक मेंटालिटी भी हो गई वो, अब बढ़ना तो बढ़ेगा, खर्चा सबका बढ़ रहा है, आदमी का नहीं बढ़ रहा है, हम लोग का बाकी हम लोग का वैल्यू नहीं बढ़ रहा है, बाकी सब चीज़ पे बढ़ रहा है।
इधर दूध के दाम के साथ साथ टोल टैक्स की कीमतें भी बढ़ गई हैं। National highway authority of India NHAI ने देश भर में टेल टॉक्स, टोल टैक्स में बढ़ोतरी कर दी है। दरों में औसतन पाँच परसेंट की बढ़ोतरी की गई है। नई दरें आज से लागू भी कर दी गई हैं। अब वाहन चालक को पाँच परसेंट ज्यादा टोल टैक्स भरना होगा। टोल टैक्स में यह बदलाव सालाना होलसेल प्राइस इंडेक्स यानी सीपीआई के तहत किया जाता है। हर साल टैक्स दरों में बदलाव किया जाता है। हालाँकि एनएचएआई के अधिकारियों का कहना है कि ये बदलाव एक अप्रैल से ही लागू होने थे, मगर लोकसभा चुनाव के चलते इसे टाल दिया गया था। तो इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही, लेकिन CNBC Awaaz पर खबरों के अपडेट के लिए आप लगातार हमसे जुड़े रहिए और साथ ही आप हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी विजिट कीजिए, जहां क्लिक पर आपको मिलेंगी नई, ताज़ा और अपडेटेड खबरें।